सो गाइस, आ गया ना मुंह में पानी से देख के। सो देर किस बात की, फटाफट इसकी रेसिपी देखिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो इस dum aloo को बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए हैं बेबी पटेटोज़। इन्हें हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इन्हें बॉईल करेंगे कम से कम एक सीटी में, यानी इन आलू को पूरी तरीके से बॉईल नहीं करना है, थोड़ा सा कच्चा रखना है। और फिर उसके बाद हमें इनके छिलके हटा लेने हैं और इन्हें अच्छे से पील कर लेने के बाद हम इन्हें टूथपिक या फिर फोक की हेल्प से अच्छे से पोक कर लेंगे, यानी इसमें होल्स कर लेंगे। और ऐसा हम इसलिए करेंगे ताकि जब हम इसे कुक करें तब सब्जी के अच्छे से फ्लेवर्स इसमें आ जाएं। और जब ये अच्छे से पोक हो जाए तब बारी आती है इन्हें तलने की, यानी डीप फ्राई करने की। इसके लिए हम इन्हें हाई फ्लेम पे तलेंगे और फिर इसकी फ्लेम थोड़ी सी स्लो कर देंगे और इन्हें तलना है हमें कम से कम गोल्डन ब्राउन होने तक। आप चाहें तो इसका कलर थोड़ा और डार्क भी रख सकते हैं। सो अब ये तल के रेडी है। इसके बाद हम लेंगे एक पैन, उसमें हीट करेंगे सरसों का तेल यानी मस्टर्ड ऑयल। उसमें ऐड करेंगे दो से तीन लौंग और दो से तीन तेज़ पत्ता। साथ ही मैं इसमें ले रही हूँ एक इलायची और थोड़ा सा जीरा यानी क्यूमिन। और उसके बाद ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, थोड़ा सा धनिया पाउडर। फिर से इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा लेकिन क्रश किया हुआ। और साथ में डालेंगे हम थोड़ी सी दालचीनी पाउडर, थोड़ा सा सौंठ का पाउडर, थोड़ी सी हींग। ध्यान रहे कि इन मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करते रहना है स्पून से ताकि ये जले ना। और अब इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा क्रश की हुई सौंफ यानी एक चम्मच। अब हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है और इसमें हम डालेंगे कर्ड यानी दही। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है क्योंकि काफ़ी लोग इसे अवॉइड करते हैं, नहीं डालते हैं। अब जब ये अच्छे से कुक होने लगे और इसका ऑयल ग्रेवी से सेपरेट होने लगे तब हम इसमें डालेंगे पानी यानी वाटर, जो कि हम डालेंगे अप्रॉक्स आधा ग्लास। और थोड़ा सा बॉयल आने पे इसमें हम ऐड करेंगे नमक यानी सॉल्ट। और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे आलू यानी पटेटोज़। इसे डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और अब इसे कुक होने के लिए छोड़ देंगे कम से कम एक से दो मिनट के लिए। और अगर आप यहाँ पे प्रेशर कुकर का यूज़ करें तो आप इसे कुक कर सकते हैं एक सीटी तक के लिए। और इसी के साथ हमारे dum aloo बन के तैयार हैं। यहाँ पानी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। सो एंजॉय कीजिए इस गर्मा गर्म कश्मीरी स्टाइल में dum aloo को। So I hope you like my today's video and if you liked it then do share the video. And thanks for watching my video.